कैसे हो आप सब बढ़िया बिल्कुल अच्छा ही होगा अगें आज की क्लास भाई साहब आज की क्लास इतनी इंपोर्टेंट है ना आपने सुच्ची ना होगी चाहे कुई साभी हमारे या आपके कुई पीय सिक्षक होंगे ना जो इस चैप्टर को मतलब जो क्लास तेंथ का से जान दे दिया होंगे आपके परिबए या कुई भी होंगे ना उन से आप पूछोगे हम हमको यह बताईए यह कॉरूशन है इंपॉस्ट्रेंट है इसको प्लिट करें यह नहीं उंका वस एक ही करना होगा अरे यह पुशन तो काफी बार लगए हर बार हमारे जान में प ता आपके उपर कुसमोगा आपको किस परकार इस कोश्च सेखना ila दो दे दे वो एक जामिनर का लिए रूल सेम रहेगा सब में उसके बाद हम भीड सारे कोश्चन करने वाले और यह जो है रिशनल लंबर का हम लोग का लाश्ट क्लास होने वाला है तो कोई नहीं आप बस महनत करो ठीक है अब यहां ध्यान दोगे यहां रिशनल लंबर बोल वित्यास अबिश्चन करते हैं पढ़े उसको समझने से पहले JOSH हमको पर आट करते हैं हमको पर यहां यह परаться है कहां बलुग अ या, composite number तो पढ़ाए जी थे हमको, साथ ही साथ को प्राइम्स नहीं पढ़ाए थे, अच्छे नहीं पढ़ाए थे, कोई नहीं, अब बदलेंगे, इसमें कौन सी समझ जाए, first of all, प्राइम्स में हम लोग क्या पढ़े थे, जैसे कि, एक्जाम्पल ही में पहले लेता आपको, फिर आपको बताना है, कैसे आप आचानोगे, ये प्राइम्स है, जिसे हम लोग पढ़े थे, प्राइम्स नंबर के एक्जाम्पल में, दो था, तिन था, आच था, साथ था, ये सारा नमबर हमारा प्राइम नमबर हुआ करता है अगें कंपोजिक नमबर की बात करें तो इसमें आपका 4 था, 6 था, 8 था, 9 था ये सब नमबर जो है हम लोग का कंपोजिक नमबर इस नमबर को बाते थी अगें को प्राइम नमबर की बात करेंगे तो इसमें यूग मर हेगा, मतलब पेर बिबethacting कोई धो اईसा आपको नंबर लेना है, कोई भी दो ऐसा नंबर को लेना है, जिसका эта या हिया जान निकालते है, दो का फैक्टर निकालते हैki बहुत दो का फैक्टर निकालते हैं और तीनका फैक्टर निकालते हैं तो दो किसके किसके पहारे में आवत है तो एक के पहारे में और दो के पहारे में तीन किसके किसके पहारे में आवत है या एक के पहारे में और तीन के पहारे में दूनों में common factor यह हम स्याथ निकालें की में say common factor कि शिर्पाम कोःधा सबस्ता दोनों में common factor дополн. दिखरे आपको यह दिख़त है 1 तुर में दोनों में common बिलकुल झालाँ अरफ वर सुष जो means common function कतर होगा रीकर श्यां से समझ पू Alexandra कोउ प्राइम्स उसी उस्यों कहेंगे जिसका common factor जो है सिर्फ और सिर्फ वन रहेगा इसके अलावा कोई ही मेरा common factor नहीं रहेगा जब भी इसमें आएगा बस आपको यह ध्यान में रखना है ऐसा कोई भी नमबर आप दो नमबर लेका मालो कोई दो नमबर है अब टू थ्री है ना आपने मंद से ए और डी माल लो पी और क्यों माल लो कोई साथ दो नमबर अगर हम लोग पी और क्यों ले रहे हैं तो पी और क्यों के पास हैं नोट एनी कॉमन पैक्टर है अजर देन वन यह यह क्या ही लिख दिए यहां पर हम लोग लिखे हैं कि पी और क्यों के पास कोई भी कॉमन पैक्टर नहीं है सिर्फ और सिर्फ एक को छोड़ करके अजर देन वन मतलब वन को छोड़ करके इसके पास कोई ही कॉमन पैक्टर नहीं होगा बस इसी चीज़ को यहां पर लिख लिए और यही चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि हां यह चीज़ हमको आवत है जह हम लोग आपको यह करेगा लुट सिर्फ इस इलेशनल लंबर अब यहां ध्यान दो कंपोजित नमर में हम लोग पढ़े थे इसके पास more than two factors होता था जैसे हम four का six का आप दोनों का factor निकालोगे तो आप बोलोगे फिर या four जो है ना यह आपका one की table में two की table में और four की table में आता है अर्थार इसका जो factor हुआ वो दो से ज्यादा हो गया जिस जिस नमबर का factor दो से ज्यादा होगा वो हमारा कम पूरिट नमबर होगा है साथ इसमें लिखना होगा बोर देन तूट है जैसे आप इसे पहले वाले class में एक portion आपको दिये थे बनाने के वहाँ पर भी आपको यही concept लगाना था कोई नमबर दिया हुआ है आपको पहचाना है वो प्राइम्स है या कंपोजिट है सिंपल सा सिंपल सा उसका आपको factor निकालना है लेकिन वहाँ पर क्या था इस परक 405 कोई नमबर दिया ठीक है 405 नहीं था वहाँ पर कुछ नमबर था हमको यार नहीं है ठीक से लेकिन कुछ ऐसा नमबर था हम लोग 910 ले दे अब यह बताना है 910 यह आपका प्राइम है या कंपोजिट है आप तो यह जान रहे हो भी या कंपोजिट मतलब 2 से ज़्यादा फैक्टर होगा प्राइम मतलब सिल्फभर सिर्फ दो फैक्टर होगा प्राइम का मतलब क्या हुआ 그게 छिल्फ वह है कि इसके लावा कोई भी फैक्टर नहीं होगा तो आप हूव बोगे हो यह 90 को हम को बताना है यह प्राइम होगा यह फिरकंपोजिस होगा दोनुं Как निख पहारे में 910 टाइमस में 910 आता और किसके पहारे में आता है या तू के पहारे में आता तू के पहारे में कितने पार में आता है तो 4 सिखे हो आप ठीक है इससे डिवाइड करो तू से 910 में डिवाइड करो तो कितना होगा यह आप करोगे तो 4 हो गया 5 हो गया फिर 5 हो गया जिकएrand again earn again क्या ये तिन से divide होगा नहीं होगा मिय जी फोर से divide होगा बिल्कुल फोर से divide नहीं होाग फाइसे divide होगा अब यहाँ पर आप फाइसे divide करोगे तो तो देख्ते हैu Rank तो कितनाा आ दा फाइफ अगेन 8 1 8 2 आ गया बिल्कुल इ संहरो 7 से हाँ 7 से हो सकता है 7 से divide हो जाएगा यह 7 से divide हो गया कितने tence में हुआ 130 क्या यह इट इस तरह आप को स्थोजना करेगा कौन-कौन सा number से divide हो रहा वहाँ पर तो आप परहशान हो जाओगे अगर इससे जादा नंबर आगया तो कितना आप सबका निकालोगे तो बहां पर में तरीका बताता हूं उसी तरीके से बनाओगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा ऐसे बनाओगे तो समस्ष्याइं हो जाएगा सबका निकाला वैसे हमें स्पश्च तोर पर दिख रहा है तो दो से जादा फैक्टर हो यहां इस पर सब्सक्राइब देखी रहा है और थाब 910 थे हमारा कम पूजिट नंबर ही है पर आइसे कर सकते हो एंड आइसे कर सकते है इसके लाबके अऊर भी इसका फैक्टर रहागा और दीजर्च पर लिख दिए पर इहाल थाएगे चुकि इस इधि कंपोजिट नंबर पकूजट नंबर बगाँ निकाल, पकूजूच तक आपकूजु नंबर बगोज गोई समझ्छा कुल ना यह कैसे हुआ यहां पर क्यूं लिखे एक इस परकार बनाओ ठीक है आराम से सब का फैक्टर निकाल और कम से कम दो से जादा फैक्टर देखाना है फिर आपको अगर समझ में नहीं आधर अन्ड सो और दोगे बांके छोड़ देना है आपको फिर सिध कि इसके पास more than two factors इस तरह portion जिसे यह portion है आपको बनाने के लिए दिया हुआ था चला हम लोग इसको प्रूफ करते हैं बाकि समझ में आ गया जब भी बोलेंगे को प्राइम्स तो आपके दिमाग में एक ही चीज आना चाहिए बैया को प्राइम्स का मतलब हुआ कि इसका जो हम लोग common factor निकालेंगे वो सिर्फ और सिर्फ one ही होगा उसके अलावा कोई भी हम हम लोग का common factor नहीं होगा यह आपको समझना है बाते समझ में आगए चीट अब यहां पर इसमें और डीपली में बताना चाहता लेकिन रहें देते हैं चीक है हम आगे चलते हैं अब यहां अच्छा बता ही जाते हैं समझें जैसे आपके सामने कोई भी दो नंबर हम लें आ आपके मन में यह लग रहा होगा कि जो हम लोग दो नंबर का पेर ले रहे हैं जैसे आपके सामने में दो नंबर दे रहा हूं आप बताओगे यहां 4 है और 9 है यहां पर 7 है और 11 है दोनों में कौन हमारा को प्राइमस है बताओगे पहले दोनों में कौन को प्राइमस है हम दोनों में हमारा कौन सा को प्राइम से तो तुरत आप बताते हैं कौन सा को प्राइम से तो आप पहला पूशन किया है फोड नाइन का आप फैक्टर निकालोगे है फोड का फैक्टर सुन लो जब भी पूशन आपकी सामने आए तो कम से कम प्रियास करना है उसको खुडसे बनाने का प्रियास अगर बन रहा है तो यहां पर मैं ने कहीं बहुकर नहीं पूशन नहीं पूछ आता हैं जलस्ट करने च्रह को अपको फैक्टर निकाल रहे है, 1 हो गया, 3 हो गया और 9 हो गया, अब दोनों में common देखेंगे, दोनों में common सिर्फ और सिर्फ 1 ही दिख रहा है, इसके अलावा और कोई common दिख रहा है, अर्था यह 4, 9 हमारा 4 प्राइम्स हो गया, तो आपने यह बात जाना, कि ऐसा दो नंबर का हम लोग पेर लेंगे जिसका सिर्फ common factor 1 होना चाहिए कोई जरूरी नहीं है ये 4 और 9 हमारा prime नंबर हो ऐसा कोई जरूरी नहीं है सिर्फ और सिर्फ हमको दोनों में common नंबर देखना है कि आफिर दोनों में common कौन आ रहा है कि यहां 7 और 11 हमारा prime नंबर है तो यहां हम लोग इस पश्च तोर पर बोल नहीं सकते हैं यहां पर तो one common दिख रहा अर्था यह हमारा को प्राइम्स हो जाएगा ठीक बस आपको इतना ही ध्यान में रखना है को प्राइम्स का मतलब हुआ कि common factor सिर्फ और सिर्फ भवान होना चाहिए दूजा और कोई चीज दिमाग में नहीं रखना है बाते समझ में आई यह तो बहुत असान था हम लोग प्रूफ करने से पहले हम लोग कल सीखे थे क्या सीखे थे कोई भी हमारा अगर rational number होगा इसका मतलब क्या होगा कोई भी या rational number होगा ना आप उनको कल सिखाए थे कि इसको हम लोग P वटे Q की रोग में लिख सकते हैं जहांपन Q डेजनों टेको बेटो जीरो और P और यो बोलिए दोनों integers होगा कुछ याद आ रहा है यह याद है क्या ना अपर वेड़ सारे सवाल बना है यह सब तो हमारे मुख पे आ गया है यहाँ यहाँ पर फोल हम लोग को यहाँ बोला गया प्रोव डेट रूट थी इरेशनल इससे पहरे वाली क्लास में हम लोग इरेशनल वाला जैसे की प्रोव प्लस रूट थी इसको किस परकार से हम लोग इरेशनल प्रोव करते थे उन सब को प्रोव कर लिये थे अगर वो चीज समझ में आ गया था तो यह क्लास आपके लिए हलवा होने वाला अर्थात इसमें भी हम लोग सेम वही काम करेंगे जैसे इसमें हम लोग किया करते थे इसको हम लोग मान लेते थे और आप रेशनल वो ऐसा मानते थे सेम यहां पर भी इसको मान लेंगे क्या पर रवाप्चर हम आपको रेशनल मान रहे है उसको हम लोग रेशनल मानेंगे, इससे हम पिछले क्लास के तरह, अगर पिछला क्लास समझ में तनिक नहीं आया है, तो पूछना ऐसा नहीं पूछेंगे, वो काम नहीं करना है, यहाँ देखे, फटाफ़ से पहला है, नमबर सॉलिशन देखो किया है, हम लोग मान लेते हैं, लेट, रूफ थरी, इज, रेशन, आज तो लिखने में समस्या हो रहा, विकाउज अंगुठी में चोट लगा होगा है, ठीक है, तो इसकारण तरिक समस्या होगा, हलका अक्षर भी कराब होगा, और तरह धर धरी भी लिखना है, ठीक, पुसिस करते हैं, लेकिन आज क्लास क्लासर सेखने में क्लास करते हैं, जोट लगे है, पुछ भी लेकिन आजाना क्वलेगा, देके यहां फिर भी सखने में, उसको हम लोग P बटे Q के रूप में लिख सकते हैं, तो यहां पर रूप 3 को हम लोग P बटे Q के रूप में लिख सकते हैं, जहां पर यह Q जो है, does not equal to 0, क्यों हमार 0 के बरावर ना होते हैं, आगे, और एक चीज़, P और Q हमारा इंटीजर्स होगा, याद पालो, मैं बार बार कह रहा, पिछला ख्लास याद पालो, अगर तनिक भी समस्य है, तो पूछो तब आगे चलना है, ओके, यह P और Q हमारा जो है, इंटीजर्स होगा, यहां लिखो P और इंटीजर्स, और एक चीज़ और इसमें मानना होगा, यहा और Q का सिर्फ और सिर्फ एक ही common factor है, जो की one है, उसके अलावा कोई भी common factor ना है इसका, ठीक है, सिर्फ one common factor इसका, यहां लिखोगे, जो चीजर्स हम लोगी वहां पर भी लिखेते हैं, P and Q have not any common factor, इसके पास कोई ही common factor नहीं है, इसके अलावा other than one, एक के अलावा, सिर्फ एक ही इसका common factor होगा, यह बात यह अच्छे से समझना है, सिर्फ one ही इसका common factor होगा, उसके अलावा और कोई common factor ना है, बस यह तीन बाते आपको समझनी हैं, हम लोग यहां पर तीन statement जो आपकी सामने रखे हैं तीनों अगर अच्छे ढंक से समझ में आ गया होगा तब हम लोग आगे बढ़ें सब कुछ समझ में आ गया है अगे इसका हुम लोग स्कॉइर करने वारे स्कॉइर करने वारे यहां पर दी। थाक दोरू करते हैं कितना रिजल्ट होगा रूट-स्क्वाइल कर दियतोan को स्बार कर दिये आपका पी बटे-क्यू का जली बोलो कही कोई शमश्या है तो पूछना है ना देख अब अर्म से कौना कोणी गुना करेंगे हां वन चिपा हुआ है q2 का गुना 3 के साथ था 3 q2 हो गया और 6 ता गुना 1 के साथ तो यह सबसे important equation आ चुका है अब यहां पर हम लोग कुछ language लिखने वाले जो अभी ना लिखेंगे अंतीम में लिखेंगे कि अंतीम में लिखेंगे लेकि समझना है सिर्फ समझ लो language अंतीम में लिखेंगे अब यहां देखो यह equation चीख के बोल रहा है हाँ तीन को जब इधर भेजोगे ना इस तीन को जो हम इधर भेजेंगे वो पी स्क्वाइड को पूरा पूरा डिवाइड करेगा इसका मतलब समझ लोगे equation का मतलब तीन को आप इधर भेजो तो भईया q square अकिला पर जाएगा और यह तीन जो है जा करके पी स्क्वाइड को दिवाइड करने वाला मतलब तीन नहीं पूरा पूरा भाग लगा रहा है अच्छा जब तीन मेरा पी स्क्वाइड को पूरा पूरा और भाग लगाता यहां यह ऐइस पर स्थgres्ट है ऐसा कोई भी नंबर ले लो जिसे हम लोग लेते हैं थ्री स्क्वाइड को तीन पूरा पूरा डिवाइड करेगा भईया सी आईडी वहा काम करते हैं रुक ये देखर थें क्या सही में ये बात चही है कि नहीं है तीन स्क्वाइड का मतलब हो गया है नाइन नाइन को तीन पूरा पूरा डिवाइड करेगा भईया जब ये कंडिशन आ जाए ना किसी का स्क्वाइड को कोई नंबर डिवाइड कर रहा है तो यहां पर इच्वैर पश्ट है, कि तीन को भी स्क्वैर हटा देंगे seven एस को भी जो है यह तीन पुरा स्वाइड करेगी वैसा यह समझा अर्थात यहांपर अगर 5 स्क्वैर को तीन डीवाइड कर रहा है यहां स्वाइर करने वाला बताओ यहां तक में कहीं कोई समश्या भाईए जी समश्या क्या होता कुछ ना समश्या है अर्थात यह बाते मैं एक कॉशन पूछ रहा आप से फिर कॉशन में पूछ रहा ख्यान से समझोगे अगर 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 दो को दो से चार डिवाइट हो रहा है तो आपको बताना है क्या दो चार स्क्वाइल को डिवाइड करने वाला है क्या ये डिवाइड करेगा तो आप बोलो कि भाईया अगर दो से चार में पूरा पूरा भाग लग रहा है तो इसके स्क्वाइल में भी दो से पूरा पूरा भाग लगेगा यह शिखा है स्री स्री 108 भाईया जी महाराज यह हमें सिखा दिये हैं बहुत अच्छी सिखा दिये हैं इसका रिजर्ट कैसे हुआ अब आप तो यह प्रूफ चाहिए प्रूफ के अलावा यहां पहले प्रूफ दिजिए प्रूफ क्या देना फूर का स्क्वाइर करोगे 16 हो समझ रहे हो इसका रिवर्ट भी से आपका पंड़ा चलता लेकिन आपको इसको बहतर तरीके से समझना है अगर यहां पर पी स्क्वाइड को तीन पूरा-पूरा डिवाइड कर रहा है इसका मतलब क्या हुआ समझो हम लोग यहां लैंग्विज छोड़े हैं लैंग्विज में लिखना क्या है पहला चीज लिखना है कि पी स्क्वाइर को जो है यह तीन पूरा-पूरा डिवाइड करेंगे इसका मतलब क्या हुआ कि पी को भी तीन पूरा-पूरा डिवाइड करेंगा हां यह बाते समझ मे थिया अब गाया, जी अब इसी को लेंके हम लोग आगे बढ़िए, अगर मान लो तीन य पीड को पूड़ा पूड़ा डिवाइड करते हैं, ठीक है, समझदे स्मझना ध्यान अध्यान पुरुमफुडवरघ करते हैं, जो हम करते हैं, अगर तीन पीड को पूड़ा तो भाट खर कुछनाни व्कुष तो निकलेगा फिया से चाते हमें कंँ पता चलेका क्या निकलेका हमें तो प्यजेगां मैं ये हां में पता इनीकि नहीं क्या है जब नहीं झाल है तो यहां पर यह कुछ ग्या के निकलेतें you 3 a जी भी मिछ देंने कैं की रिजर्ट इस दोनों को multiply करके इसको जोड़ देना होता है तब मेरा पी का वैल्यू निकलता अर्था dividend equal to divisor multiply portion plus remain अर्था इस दोनों को multiply करेंगे पी equal to मेरा 3K होने को उस सीखे हो या ना सीखे हो रैंडो अभी बस इतना समझना है कि हम लोग पी का वैल्यू जो है 3K ले जादा हमें कुछ सोचना नहीं है यह हम को चीक चीक के बोल रहा है कि तीन से डिवाइड होएगा जी जिससे पी का वैल्यू निकल गया थरी के ठीक निकल गया पी का वैल्यू अगर फिर की समझ में ना रहा है तो पूछना है फिर यहां सबनाना स्टार्ट करेंगे इन इक्वेशन फर्स जिए इनिक्वेशन फर्स्ट प्रिकर 1 को फिल्ट का है पर इन इक्वेशन फर्स्ट में पूट कर रहे हैं यहां पर कि कॉमांट्व ने लेंग्युज भाद में लिखेंगे अब अब एक्वेशन में जहां पी दिख रहा है आपको वहां पर आप 3K कोट कर दो अच्छा भी आप पहले कोशन तो उतार लिए अब जहां जहां आपको पी दिख रहा है न वहां पर आप 3K कोट कर दिया अब जो कट रहा है जो कटाओ तीन से नो कटेगा तीन तिया नो कट गया हुए यहां मेरा एक्वेशन आ गया 2 स्कॉर एक्वेशन तो 3K स्कॉर नीशे दिख रहा है न आपको हां दिख रहा है अब आदी कुमिते नहीं लिखना अब यहां तक अगर समझ गए हो तो हम लोग आधी बाजी जीत चुके हैं कहीं कोई समझ्या ना है हाँ जी चल अब इस एक्वेशन को लेके चलते हैं अब हम लोग क्या करेंगे इसको उलड़तो या फिर ऐसे रहें तो 3K स्कॉर को धर लेते हैं 3K स्कॉर एक्वार्ट को की उसका है यहां तक बताओ यहां तक में कहीं कोई समझ्या बता यह ओपर अलग है कि यहां तक में कर दिखना है इसके और यहां तक मुण से अपने मं से हाँ जी अपने मन से मैं कह रहा हूँ यहां से यहां तक एक वार अच्छी धंक से देख लो समझ में नहीं है फिर से आप मतलब वीडियो को पीछे करके एक वार फिर से यहां से यहां तक देख लो फिर यहां से यहां तक एक वार अपने मन से आपको आना है और जल्दी से तिन जो है तिन को डिवाइड रड़ रहा है तो यहां पर दी इस पर जो है अगर मैं कह रहा हूं न कि यहां से लेकर अपने से बनाना तो इसको इख्णोर साथ में लेके चलोंगे न समझ्याई कभी नहीं आएंगे इसको समझ्छ कर आप मेरे बातों को इस तरह कर सोचो के मन में तुम्हा समझ्या तुलत आज़ेंगे यह समझ्या हूं मैं ठीक है ऐसा होगा आपके साथ इसमें कारा कि अपने मन से यहां तक पहुंचो तो पहुंचना है आपको अब देखो यहां पर जैसे हम लोग यहां पर देखे थे की स्क्वार को तिन डिवाइड कर रहा था उसलिए यांब पहुदार करएह था वो भी तिन पूरा प्रोक्तिम कर दिया है, आजी, अब यहां से एक जी इस फ्रेस्ट होगा, क्या, हम लोग बोले थे, समझेगा, अब यहां पर सिर्फ समझने का पेला और कुछ थे, हम लोग स्टार्टिंग में माने थे, क्या माने थे, कि ये P और Q किस प्रकार का बंदा है इसका जो common factor होगा, इसका जो common factor होगा, वो सिर्फ और सिर्फ वन होने वाला, यह हम लोग स्टार्टिंग में माने थे, common factor का मतलब क्या होगा, पी और Q किसके किसके पहारे में आता है, यहां जी, पी और Q, यहना, वन के पहारे में आएगा, पी के पहारे में आएगा, क्यू पी में तीन से पूरा पूरा भाग लगता है अरफा तक रभी अरफात्स सुन है त्ट है जो है तिन ऐने खारे में एका अच्छा आधी हैं नो इस पर्श्ट तोर पर हम लोग दिखा रहे हैं यह देखो इस परषट तोर पर हम लोग यहां दिखा रहे हैं कि क्यों भी तीन के भारे में आ रहा है कि असलब यह दोनों आपस में बोल रहा है कि पी और क्यों का सिर्फ और सिफ और सिफ पॉमन फेक्टर तो वन ही है ना आज इती हास बदलते हैं पी का जो है एक और क्यों गूंड था चुछ चुछ एक और थाटर थीन वा दोनों का जब थाटर थीन हो गया यह आपको बोल रहा है यहां यह तीन किसका प्सक्टर था से जुआ कि हम माने थे वो गलत हो गया और यही निकालना था मैंना हुआ गलत हो जाए, वहीं पर हम लोग का प्रूफ हो जाए पस, समझ में आगी, अब यहीं पर आपको लिखना है, अब लेंग्विज लिखेंगे, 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 अब लेंग्विज बार में लिखेंगे, बार में लिकित समझा देंगे, इसमें खूंशी समझ आए, उक्या भाया, जाता नहीं मिटाएंगे, इसमें लगता है, ना अजी, यहां देखें, इसको हम लोग तरफ सबसाल जगा देजे, इस पेज देजें आपके, जब जगव की कमें नहीं अपनी तो क्यों हम चोटा चोटा सा लिखे अच्छे से दिखेंगे ना जगां क्या था Q स्क्वाइर थ्री के स्क्वाइर रिक्वाइर टू प्रू इस पस्ट तोड़ पर क्या बोल रहा था आपको कि भाईया थ्री से जो है Q स्क्वाइर में डिवाइड लगेगा रहता थ्री से जो है Q में डिवाइड लगे रहा है यहां पर यह समझ में आ गए हाँ अब पहले इसका लेंग्वेज लिख लेते उसके बाद आने बड़े जब इसका लेंग्वेज लिखो तो इसको इसको नहीं फोलो कि तो समझ में कैसे आएगा आपको यह बहुत असान है अब देखो अब यहां पर हम जो लेंगे इस लिखना है जहां से सम्झों कि हाँ देखो इसका मतलब क्या हुआ इस एक्वेशन का मतलब पी स्क्वाइर को डिवाइड कर रहा है थी अधार चुकि पी स अलसो कि दिवीजिवल कि बाय थी बस यहीं लिखना है इसके लिए क्यों आप इतना परिशांग किया हैं को देर्फोर अर्था तीन से पी में पूरा-पूरा भाग लग रहा है अर्था थी इस एक फैक्टर ओपी कि अर्था ना की सिंदिल ठापी निकल गया थैंकि का एक फैक्टर तीन निकल जाएगा रथा दोनगे का पी और क्यू का पॉमन अब कि हम आने थी वह बात में गलत हो जाएगा हम लोग का फ्रूफ हो जाएगा समझ मैं आके इसे यहां पर आपको सेम वही करना है आपको क्या तो रोगे चुकी क्यू स्क्वाइट इस डिवीजिबल बाई थ्री एंड देर्फोर क्यू इस ऑल्सों इस देवीजिबल बाई थ्री आपके जब क्यू स्क्वाइट को तेन पूरा-पूरा भाव लगारा थे तो क्यू पोभी तीन पूरा-पूरा भाव लगाएगा इससे क्या इस परश्ठ हो गया कि थ्री जो है कि वह क्यू का थैंटर तो थ्री इंटर आपकर और यहां तक में आप यह तो हम लोग बोल सकते हैं here C and Q has यहां लिखो here इसी पर लिखे तीन जो है तीन इजे common factor of P and Q मतलब यहां पर यह बोल रहा है तीन समझना तीन जो है P का factor है यहां बोला जा रहा है तीन जो है Q का factor है इस दोनों से हम लोग बोल सकते है तीन जो है P और Q का common factor हो गया अभी तुरत हम लोग देखे थे common factor था थी अपने आपको पूरा थ्यान अपना जो ध्यान रहा है पुरा यहां पर केंदे थो तब समझ में आएगा language हम क्या लिख रहे हैं फिर से हम बोल रहे हैं ठीक है हमने बोल रहा है पुरा करें हम लोग बोल रहे हैं इसको हम भी स्ड़क है कि इसको इसको इक्विशन थर्ड माल थे शुर्ट कोशिए यहां लिख यहां लिख रहा है यहां लिखो यहां लिखो फ्रॉम प्राइम्स का मतलब जो माने थे ना वह गलत माने थे ठीक है here comes contradiction contradiction समझ रहो यह contradiction एक ऐसा वर्ड है इसका मतलब ही होता है कि जो हम लोग इस तार्टिंग में माने है न वह अंज में गलत माने है उसके लिए एक वर्ड लाया गया contradiction अगर आपको देना है दे सकते हो और यहां पर बोल सकते हो यहां पर यहां पर विरुधा भास होता है क्या होता है यही कि हम लोग जो माने थे वह यहां पर लेकिन निकल रहा है प्योड क्यों क्या को प्राइम्स होई निटाप इसका एक और कॉमन फर्टर टीन हो रहा है अर्था यहां पर प्रडिक्शन आ रहा है ठीक है यहां लोग बोल सकते हैं आवर अवर और एजमिशन इस रौंग है हमारा मानना जलत है बस यही हो गया और स्था डौंग है रुड ट्री एज अन इसनल रूट त्री इस एन रिशनल रूट री इस एन इन इसनल प्राइब नहीं कोश्ण उस्याप निचे दिख रहा है इवहां सब देख रहा है य strawberry यह पूशन यहां से यहां तक समझ में आया नहीं आया तो पूछना है भी या समझ में नहीं आया ठीक है? कम से कम इस पूश्चन में स trademark हूं Liberal के में मत पूछने हैं जब यह कोच्छन देखे तो पूछ लिया करो, हां भी आ, समझ में आ रहा है, यह नहीं आ रहा है, कम से कम पूछा करो, ठीक है? अब आप तो आप फुल से यहां से इस्टार्ट करोगे और यहां पर अंतिकर लेगे, हम आपके लिए रूप हो गया है, हम आपके लिए रूप अपने मन से बनाना है, एक निजब फिर से देखो, देख लो, हम उन्हीं कोच्चन में आपको खुद से बनाने के लिए कहाते हैं, जो कोच्चन हमें लगता है, बेहत इंपोर्टेट है, अगर मैं कह रहा हूँ ना, कि यहां पर खुद से स्टार्टिंग से लेके अंतिम त जल्दे से यहां से के यहां तक खुद से बनाओगे, हाँ, हमें लग रहा है आपको था लेंगेज लिखने में समझ्याइं होंगे, तो कोई बात नहीं, समझ्याइं क्या ही होना है, यह तो अराम से लिख लोगे, कि P2, इसलिए P भी जो है, डिवाइड करेगा, P को भी डि निकल जाएगा, अर्था यहां ठीं का कमन फैक्टर निकल गया, जब कमन से निकल गया है, हम लोग बोले थे, जो हम भी और यहां पर यहां पर जू था, गया, यहां पर यहां पर कॉंट्राइडिक्सन हो गया, झी। जो हम माने थे वो गलत हो गया अर्थात यहां पर रूट 3 हमारा इरिशनल लंबर है ओपरी में संख्या है ठीक है चलो हम आगे चलते हैं अब जो है आपका होंबर रहेगा इस रूट 3 के जरगा पर रूट 5 का रूट 7 का रूट 2 का इस ती तीनों आप बना के लाओगे देख इसको मिटा रहे हैं अब इस पोर्शन के तरफ आएंगे आज तो आपका जितना आज बताना है मैं स्तारा बता देगा आज आज आपको समझना है अब यहां तक कंप्लीट हो जाए ना तो जा हलका पाने होई पीलो कि अगे दम लो आगे चलिए अ जाए यहां ध्यान दिजिएगा हम तो थे रहे हैं मिया जी सुनियेगा समझेगा हम लोग सीखे जैसे कि हम बोलेंगे आपको 11 बाए 10 हैं ठीक है ध्यान सो समझना 11 बाए 100 है यहां पर यहां पर 11 बाए 1000 है इस fraction में decimal place कितना होगा बताआओ भाई जी बता है एक बाई decimal place कैसे निकालते हैं हम divide की तरफ देखते हैं जितना one में zero लगा होगा उतना ही decimal place होता यहां पर one में कितना zero लगा होगा मतलब नीचे में denominator में तो बन में कितना जिरो लगा हूं जिरो अर्था इसका डेसिमल प्रेस मेरा बन हो जाएगा दिमाग की ओपर ओपर जा रहा है तो आप जो है एलेवन वाइट रेंट का वैल्यू निखास है तो हम जानते हैं बताए भी ते आपको चेंज करने के लिए है blur ऐलिएवन और फट तो एलेवन तासे लिख दून निचे कितना जिरो है ंतासे कौंटिंग करते तो ंतान है और 11 by 100 रहेगा तो क्या करेंगे? सिंपल सा मेरा निमिरेटर 11 है ना 11 लिख लेंगे नीचे कितना 0 है? 2 0 है 2 अंक काउंट करेंगे 1 अंक 2 अंक दसम लब यहां आ जाएगा यह हम लोग सिखिए वे यहां पर decimal place number of decimal place कितना हो गया? यहां पर number of decimal place आपका 2 हो गया मतलब नीचे 2 0 तो decimal place 2 नीचे 3 0 तो decimal place 3 यह बाते समझ में आ रही है? यह बाते समझ में आ रही है अगे एक चीज़ और समझ लोग इसी 10 को लिखने का तरीका है हम लोग 2 गुना 5 लिख सकते हैं छीक है? इसी 100 को हम लोग 2 स्क्वाइर गुना 5 स्क्वाइर लिख सकते हैं इसी 1000 को हम लोग 2 क्यूब गुना 5 क्यूब लिख सकते हैं अगर विश्वास नहीं होता आप एक्ट्राइशन करते हैं देख हमें 100 का एक्ट्राइशन करते हैं समझे ना? लेखे ना? सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब ,शियम الإنت entropyama करने masa venture ,शियम उसका सब्सक्राइब पीज़ेग,शियम चेस्क्राइब ।चना has,को ह। अब हुम लोग यह समझ गये, 2 और 5 इसका हुम लोग पावर देखेंगे, अगर दोनों का पावर 1 है तो decimal place 1 हो जाएगा, अगर दोनों का पावर 2 है तो decimal place 2 हो जाएगा, अगर दोनों का पावर 3 है तो decimal place हमारा 3 हो जाएगा, अगर दोनों का पावर 4 है तो decimal place हमारा 4 हो जाए अब इसको समझना है, ये बाते समझ में आ गया, ये क्या हो रहा है हमें, सुबह सुबह प्रहाने में यह होता है, अब आज ही फश जाने का, हलका फूता समझ्या भी आए ना, चलता है, चलता है, ठीक, या चाहिए, हाँ, आप ध्यान बढ़ता आते रहते हैं, अब इसमझ मे कैसे आएगा, ये सारा कुछ, यहाँ देखो, यहाँ बढ़काते रहते हैं, यहाँ तर समझ में आया, वही चीज बहाँ पर हम लोगो कर रहा है, इससे पहरे वाले क्लास में हम लोग चीखे देख लेकि मुझे लगा, कि नहीं नहीं, इसको बताना फिर से बताना चाहिए ह तो हम लोग फिर सी इसको बता रहे हैं, देखो, इसका सॉलिशन देखना है, इस तरह कोशन धेल सारा पूछा रहता है, ठीक, तो आपको सीखना है, समझना है, यहाँ पर क्या है, 11 का है, 2 क्यूब मल्टिक्लाइब 5, अब बताना है आपको, इसका डेसिमल प्लेस, नंबर पर ही पावर सेव होना चाहिए, तो पाँच पर ही पावर तीन रखे, तब जाकर के हम बोलेंगे, कि डेसिमल प्लेस तीन होगा, अच्छा जी, यह बात है, अर्थाथ यहाँ पर पावर एक पहले से है, इसको तीन बनाने के लिए, हम लोग 5 स्क्वाइट से मल्टिक्लाइ करेंगे, तो चलिए, इसमें हम लोग 5 स्क्वाइट से मल्टिक्लाइ करतें, ओपर और और नीचे, हाँ ची, अब यह हमारा कंवर्ट हो गया, पाँच पच्चीस, ग्यारा अगुना पच्चीस हो गया, यहाँ पर दो क्यू पहले से था, हाँ भिया, अगर पाँच पर पावर तील हो गया, अर्थात उपर मल्टिप्लाइ करतें, ग्यारा गुना पच्चीस, पाँच, पाँच दो साथ, दो सो पसित्तर हो जाए, कैसे भिया निकाल लिए, ग्यारा से मल्टिप्लिकेशन का ट्रेक होता है, मैं सिखा दूंगा, यहाँ ज्यान दो, अब यहाँ मज़ा पस्तोा प्रोगता है, ब्लुपान का लियो, पानी कगता है, पानी के स्कुलागरा het, विये, अहरे धारा, मॉ मैं यहाँ तौन दårिकेशन के – समखेंगे यह तो का दिया स्कुता, पाथ का दिक्तय हो जो, हो कमरेंगे, नहीं मज़संच. अब अब नमिचिए आपके अब इतना लंबा चोड़ा कोश्चन इस सब सौट सौट कोश्चन है अपने अंदर हिम्मत जगा आज जो है इस चैप्टर को क्लियर करना है तो करना है वोई भी कोश्चन नहीं चोड़ेंगे हम ठीक है हाँ जी चल लोग यहां देखो गया तेक है मारी बारे से कुछ और कोश्चन लिखे हैं यह जान नहीं है तो रहे देखे हैं अश्करफॉल यह कोश्चन एक और 2018 में पूछा गया था सेम यह कोश्चन यह खुद से बनाओगी दोरों पर कोश्चन आप बताओगे इसका नमबर आफ डेसिमल प् इस 543 में कंवर्ट करोगे बता दो बिलकुल नहीं बताओगा यह आपको खुद से बनाना है यह खुद से बनाओगी नहीं बनेगा तो मैं बनाओगा अगे हम लोग जो है रूट का वैल्यू निकालने सिखे थे क्यों निकालने सिखे थे विकार उसके बीच में रेशनल ल तो इसके बीच में हमको जो रेशनल लंबर लिखना है तो पर जानी पर प्रसुद नहीं की जोग का वीचिन आपको विच्छ फूट के बीच में पूचाए तो इसके बीच में फ्यूर्ट की में की प्रस्ट लिए तो अच्छे ऑंस बाढ़ी तो यहां और यहां फोर से है तो नबर क्या होता एक प्युक्तू क्या होगा तक हुआ आप दो आपको आपको रेष्नल नंबर पूइन में आपको टाना ऐसा और किया होगा कि देश्णल लंबर देश्णल लंबर पितर पहला है I da रॉस्वल धिरेश्णनल लंबर का एक ट्रिक बता है जो रेश्णल लंबर लिखुएन इसे 4.3 होना णिरेश्ञिल में बात रहा दा तरह यह से यहां पर रहेगा आप जेंज करने ठीक है आपको लिखना है एसे कि यह पॉइंट जीरो सिक्स और पॉइंट जीरो ठीक है आपको रिशनल लिखना है तो और तुरत आ पोलोके यह दो सेंज है जीरो सेंज है स्चाओ और तीन के बीच में क्या आता चार आता पांचा दो प पोची जाता आप की तो क्या लेंगा तो टो समस्छ निख लिए अब च्छाअ अर तीन के बीच में क्या आएगा और फिर तो चार दिखो यहाँ कर शार और चार पर दिखने कर voiture पेपेट कर रहा है। प्रीट कर रहा है। आपको अपनाना है। या समझ में आके आप क्या कहना चाहरे हैं अगे एक question ये बला जो है जो आपके jam में 2020 में पूछा गया है वो आप खुछ से बना सकते हो और बता सकते हो इसके बीच में rational number क्या होगा और irrational number क्या होगा ये सब कुछ मात्र एक number के लिए ही है थीक है मात्र में गोलते उसको और से आसान है यह सौव ही नहीं करना पड़ेगा आपको बना सौव फाइब है बता सकते हो या इसके in-बर क्या होगा नहीं होगा में बना हिसमें प्कूंसी बात है चल visualize बता होगे तो सफिये 5 into 5 और 0.32土 ऑब सबस्के पीच में po Kayak research belong to 0000 से ने 2 & 3 के बीच में बहिया फूच ना है तो आगे बढ़ते हैं no.23 ना भnen कोई समझ चाहिं कोई कोई समझ और इसको देखते हैं अब अराम से एरेशनल नमबर लिखना लिखते हैं 0.231013 फिर 2013 फिर 3013 बस यही फंडा आपनाना है और क्या करना अराम से बनाओगे रेशनल इरेशनल सब बनेगा यह पूशन खुझसे बनाओगे वह बनाना आप बताईएगा सुनो कैसे बनाना इसका पहले तो आपको क्या करना होगा रूट है रूट दो के बनाना और रूट दो का वैल्ट निकलेगा रूट पॉइजिक निकलेगा रूट ब्रूट ईकलेगा हमाई Aun बीच में रेशनल लंबर क्या होगा तो बोलो कि या वन और वन तो सेंगे लिख लिए अगें फॉर और थरी के बीच में फाइब सिक्स दो हैं आपको जो इच्छा करें बोलो हम फाइब लेते हैं 1.5 फिर हो गया 1.5 बस और कुछ करना ही नहीं है तो यह आगे भी लिख लें करते जाना है करते जाना मतलब सबसे आसान यहीं था ना अब इसको देखते लाश वाला पॉर्शन के बाद आप बताओगे यह रेशनल लंबर है या फिर इरेशनल लंबर है ओके हम यह बातिस दमज़ के आगी अब बहुत आप प्रियास करोगे नहीं बनेगा फिर मैं हू पॉर्टी फाइप मरा करते ह। चुझतिसर उड़ाइज कर रहुए इसको कर रहुकति इसका सब्सक्राइब भर्याएच मिश्तिसर नहीं को फष्जर कर दोगें सकाहाइं आपको सब्सक्राइब करने के बाद सिंपल सब्सक्राइब नहीं होगा इसको बनाओगे बन गया होगा हाँ बन चुका है क्या है टू रूट फॉर्टिफाइब सब्सक्राइब करते हैं चीक रहेगा तीन अच्छे बंद रहा हाँ जी अगेंड ट्वैंटी का मेरा निकल गया किस्क्राइब लेते हैं वुटी फाइब की जगह पे हम लोग लीख सकते तिन अच्छे अच और प्लवस की जगह पर लिख सकते हम लोग क्या लिखेंगे दोग्ना दोग्ना पांच है इसèveरकाल हम लोग इसक्वाई हुप को स्वाइब करने सिखे थे या कहां शिखाय आपके सिर्फ डिवीजबल मेंतड सिखाया आप आपकी कहां सिखाया अच्छा जी देखो यहां पर इसको कैसे सॉल्व करते हैं रूट के अंदर जो चीज दो बार लिखा रहेगा टू टाइमस रहेगा सिंपल सस्कों पकर के एक बार बाहर निकाल लेना यहां पर किसका किसका पेर बन रहा इसका पेर बन रहा इसका पेर बन रहा है इसका पेर बन रहा है उसके बदले में एक बार ही वो नमबर लिखने वाले है यहां पर टू पहले से था जिसका पेर बनेगा उसके बदले में एक संख्या बाहर निकाल रहे है यहां पर तीन को हम अब आराम से 2-route 5 है, 2-route 5 प्लस 6-route 5। अरे- दुन्हें नहीं सेमी निकल गया। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं आराम से जोड सकते हैं भीया क्या ही होगा है। तु देखो ना, अबना समझेहो, 6-route 5-6-route 5 कितना होता है? होगा 12 होगा यह पूछने वाली बात है नहीं न अब रूट फाइब रूट फाइब के अंसल यह तब ही करना है जब मेरा मंटिप्लाइब के फॉर्म में रहेगा ऐसा नहीं कि हां 12 प्लस रूट फाइब है और तू प्लस रूट फाइब है अराम से कटा देना गलत हो है यह हमारा ऑड है टॉर यह हमारा एक सटॉट कि फूर फम Daddy यह रहा हो यह रा हो गार एक सबंदेघद का थिश धर स्टी ज इसका पी इस समक्री तॉट ऑग रचॉट पहां दिए जखेंगे कि सुनो अब सिफ एक टॉपिक वचा हो गाएं इसको सीखी लेथे के करते हैं इसको पज़ने वाद है इच्छा कोई वात है इसको सीख लेथे यहां थ्यांदोगे आप 7x75 है ना हाँ जी भी है 7x75 है यहां प्रूंषन को समझना है यह बोला कि यह तर्मिनेट है या नंटर्मिनेट मैंने आपको बताया था कोई ही रेशनल नंबर होगा हां जी कोई ही रेशनल नंबर होएगा तो हम लोग यह देखते हैं वो टर्मिनेट होड़ा एक नहीं हो रहा है जैसे कि 6 में जैसे हम बोले 30 by 6 बोले क्या यह टर्मिनेट भोड़ा है तो पांच बार में यह पूरा पूरा कट जाता थि फाइब टाइंज में फूरा पूरा टरमिनेट और अब यह बताओगे दिध被द ह Ini ये वेराण विनेट है यह दो सब्सक्राइब करेंगे अगर फुरा फुरा भाग लग जाएगा यह कोई जरूरी नहीं है जैसे हम बोलेंगे वन भाइट भाग लगाओ अराम से दो से एक में भाग लगाओंगे सब्सक्राइब करेंगे अगर फुरा फुरा नहीं कटा तो नन टर्मिनेट लेकिन यहां पर वह मैथड आपको नहीं लगाना है सिंपल्स हम लोग 75 क्या करेंगे प्राइम प्राइम करेंगे ठीक है भाइया जी तिन दुनीच मुझे 15 देखो यहां ध्यां देखो सेवन क reb का निकल गया 3 multiply 5 multiply 5 आप यह ढुलिघ है इसको पावर की रूप में लिख लेके क्या यहां पर दो घुना 5 के झाई आब त्य Bus या तो पांच के पावर के रूफ में आना चाहिए या फिर दोनों के गुना के पावर के रूफ में आना चाहिए तो हमारा जो है हमारा terminaeator करता है तो यहाँ पर तीन extra term आ गए तो यह मेरा terminaeator नहीं करेगा यह हमारा non-terminate होगा it is a non-terminating decimal होगया स्वाज में आगे ओकनि इस लिए मरण कर्मिनेटिंग दिश्मेल है अराम से लिए सकते हो कहीं कोई दिकत नहीं कि इस इस नंड अब को एक और एक चीजिए सिखाना था से लोग वह यादी सिखाने की काभी पूछे हम लोग ये सीखें तरह आए हैं आप बता और इसका नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस इतना होगा तो है यहां पांच है यहां पांच बनाना पर एक तो हम लोग दोनों में पांच पावर 3 से मैं इस बहुत अच्छी बात अगर मालों यहां पर पावर 5 होता अब बताओ इसका नंबर आफ्डेसिमल प्लेस फाइफ यह तो आपको पता है किस प्रकार निकालते हैं आब है यह तो हमें पता है अगर यही पर धियान से मेरे बातों कुछ आगे अगर यही पर इस रिकार्ट कोड़े च्छा बटे साथ सौख अब यह कुछ ना लिया आपके सामने बताओ कि इसका यह जो है नमबर अफ डिसमल प्लेसिस का कितना हो तो आप यह सुचों कि इसमें किसी से मुटिप्लाइ करे साथ सोमें जो यह हमारा एक सो के मतलब 1 double 0 की फॉम में आजा है तो आप घुर्ट भ Greeks करने निगा इसमें अगर HR साथ से डिवाइड कर देना यहां 30 के फॉर्म में आने वाला थे दू का जा डेले-गहां रुप्लिपकर ऩटो किया करोगे 700 है साथ हो का आप प्राइम अचाओ क्या है डाई अचाओ कर दो करते हैं ठीके अध्यां करो कि आज क्या होगे हमको आज प्रइफ्ली कर रहा है बोलें, पांच से भाल लगेगा आश्टी अपंद्रा पांच से पंद्रा पांच सब्सक्राइब नहीं बता सकते हैं सब्सक्राइब करोगे और अराम से हम लोग यह बता सकते हैं कौन टर्मिनेटिंग अगर जो मेरा टर्मिनेटिंग होगा अराम से हम लोग डेसिमल प्लेज भी बता सकते हैं पावर को देख करके ओके यही तरह आच्छा क्लास रखते हैं कि हम लोग अगले क्लास से पॉलिनॉम्याल्स पहें ठीक है चल्ट